चलिए, hello students, how are you? आप सभी लोग कैसे हैं? मेरा नाम आशीष सिंह है, आपका मैथ्स फैकल्टी, आपका साथी। आज आप देख ही सकते हो सभी सभी मेरे जो पीछे जो ये लगा हुआ है selection post के बारे में, तो हम पोस्ट वाइज डिस्कशन करेंगे, कौन कौन सी पोस्ट होती है ये डिस्कशन करेंगे, साथ साथ क्या इनकी सैलरी होती है ये डिस्कशन करेंगे। ऐसा नहीं कि आपने आ, आपने वीडियो खोली एकदम से और वीडियो खोलते सर आपको कुछ और मिलेगा, नहीं, वीडियो में सिर्फ और सिर्फ आपको यही मिलने वाला है। कौन कौन सी पोस्ट होती है, क्या सैलरी होती है, मैं आपको बताने वाला हूँ इसके पूरी पूरे डिस्कशन। इसका जो नोटिफिकेशन था वो 1 फरवरी को आने वाला था, बट 1 फरवरी को नहीं आया, थोड़ा लेट हो रहा है, कोई बात नहीं, वेंडर का थोड़ा डिसीजन चल रहा है, तो वेंडर का डिसीजन होते सार इसका सब कुछ आ जाएगा। बट सबसे इंपॉर्टेंट सेशन है, बहुत ही कम लोग बताते हैं, क्योंकि मोस्टली लोग तो CGL, CHSL, MTS, GD इन्हीं के पीछे पड़े रहते हैं, इसके बारे में कोई बात ही नहीं करता। selection post आगे मैंने क्यों नहीं लिखा है 12, क्योंकि इस साल selection post selection post 12 है, पिछले साल 11 था, उससे पहले 10 था, उससे पहले 9 था, फिर 8 था, फिर 7 था, तो इस बार selection post जो हमारे पास सिलेक्शन फेज है ये 12 वाला है। चलिए डिस्कशन करते हैं स्टार्ट, पर सबसे पहले जान लेते हैं क्या है एलिजिबिलिटी इस एग्जाम के लिए, इस पोस्ट के लिए, बिना किसी देरी के, बिना किसी और जज्बात के। देखिए आप सभी के सभी देख सकते हैं, आप सभी के सभी एक चीज देख सकते हैं यहाँ पर, अगर आप देखें यहाँ पर कि हमारे पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर क्या है, मेट्रिकुलेशन भी, मतलब हमारे पास 10वीं, 12वीं और हमारे पास डिग्री लेवल की पोस्ट भी है, तीनों लेवल की पोस्ट है। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के लिए ही है, जिसने भैया हमारे पास 10वीं पास करके वो भी दे सकता है, जिसने 12वीं पास करके वो भी दे सकता है, और जिसने कोई बैचलर डिग्री ले रखी हो किसी में भी वो भी दे सकता है। तो तीनों ही टाइप के लोग इसमें दे सकते हैं, ठीक है। एज लिमिट भी दे रखी है, एज लिमिट भी दे रखी है 30, 18 से ऊपर और 30 से नीचे। अच्छा, कैटेगरी वाइज भी है, रिलैक्सेशन भी है 3 साल का और 5 साल का बैकवर्ड क्लासेस के लिए और एससी एसटी के लिए। आगे भी अलग अलग भी है, पीडब्ल्यू और भी अलग है हमारे पास, विजुअल हैंडीकैप्ड, ऐसे हैंडीकैप, उसके लिए भी रिलैक्सेशन है, but normal relaxation OBC, SC, ST. और ये हमारे पास जो ये वाला रिलैक्सेशन है 18, मतलब 18 से ऊपर वाले और 30 से 30 तक, यहाँ तक, ये हमारे पास एज के बारे में बात कर रहा है, ये हमारे पास एज के बारे में बात कर रहा है। अब देखिए प्लीज नोटिफिकेशन जरूर चेक करें, जैसे नोटिफिकेशन आ जाएगा। मेरे, मैंने तो बता दिया आपको, पर जब आप दोबारा, जब इसका नोटिफिकेशन आएगा, मतलब सब कुछ इसके बारे में आएगा, एग्जाम के बारे में, पोस्ट के बारे में आएगा, आने वाला है, तो भैया आप सभी सभी इसको पूरा चेक करेंगे। ऐसा नहीं कि मैंने बता दिया, अपने आप भी चेक करना है। ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है अच्छे स्टूडेंट की, ठीक है। दूसरा, कैसे इसका एग्जाम होता है ये मैं बता देता हूँ, ठीक है। देखो, ऐसी पोस्ट बार-बार नहीं आती, आप हर बार से चूक जाते हो। इस बार मत चूकना, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ और एमटीएस, जीडी के चक्कर में इस वाले एग्जाम को भी देना। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, इसमें रिटन टेस्ट होता है, फिर एक स्किल टेस्ट होता है अगर रिक्वायर होता है, अगर मतलब जरूरत पड़ेगी तो ही स्किल टेस्ट होगा, नहीं तो जरूरी नहीं। रिटन टेस्ट फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, ठीक। तो इसमें 60 मिनट 1 घंटे का भैया टाइम मिलता है, बहुत इजी है, 1 घंटे का। 100 मल्टीपल चॉइस एमसीक्यू होते हैं, 100 ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, मतलब टिक मार्क करने होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सब्जेक्टिव नहीं होता। 200 मार्क्स का पेपर होता है, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, ईच क्वेश्चन is of 2 marks. चलिए, नेगेटिव मार्किंग हमारे पास 0.5 मार्क्स की होती है। नेगेटिव मार्किंग भी मैंने बता दिया, इसमें कितने की होती है, 0.5 मार्क्स की होती है। जनरल इंटेलिजेंस जो हमारे पास रीजनिंग होती है वो 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स, बहुत बेसिक सी आती है रीजनिंग। जनरल अवेयरनेस जिसमें जी से जीएस आता है, करंट अफेयर आता है, साइंस आता है, वो भी 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। कमाल की बात दोस्तों इसमें एक है, बहुत तगड़ी कमाल की बात यह है कि जो इसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, मतलब सच्ची में वो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ही है, मैथ्स नहीं है, सिर्फ अर्थमेटिक आती है, अंक गणित आती है इसमें, इसमें एडवांस मैथ्स नहीं आती, सिर्फ अंक गणित आती है, इसमें एडवांस मैथ्स नहीं आती। वही 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। इंग्लिश लैंग्वेज भी जो आती है वो बेसिक सी आती है, पर वो भी उसके भी 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। तो हर किसी के 25 क्वेश्चन से 50 मार्क्स का, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का। अर्थमेटिक आएगी, एडवांस नहीं आएगी तो टेंशन मत लो। हमारे पास दोस्तों इसके अंदर इंग्लिश लैंग्वेज जो है हमारे पास वो आपको बेसिक सी नॉलेज है, और जीएस और आपकी रीजनिंग। अच्छा, दोनों एग्जाम दोनों में होगा, इंग्लिश में भी होगा और हिंदी में भी होगा, तो दोनों लैंग्वेज इसमें यूज की जाएंगी, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। आप, आप जिस भाषा में भी मतलब आप वो हो, इंग्लिश में या हिंदी में, आप उसमें चेंज कर सकते हो। आइए अब थोड़ा सा पोस्ट के बारे में जान लेते हैं, इसकी पोस्ट के बारे में जान लेते हैं। देखिए, इसमें जो पोस्ट होती है लेवल 1 की पोस्ट जो होती है, लेवल 1 की पोस्ट, उसमें ग्रेड पे कितना होता है, 1800 होता है। बताऊंगा 1800 ग्रेड पे का मतलब क्या होता है। इसमें कौन-कौन सी पोस्ट होती है, सीनियर भैया लाइब्रेरी अटेंडेंट, कैंटीन अटेंडेंट होता है, मेडिकल अटेंडेंट होता है, लेडी मेडिकल अटेंडेंट होगा, टेक्निकल ऑपरेटर होगा दोस्तों इसके अंदर, और लेबोरेटरी अटेंडेंट होगा। ये सारी की सारी पोस्ट हमारे पास लेवल 1 के अंदर आती है। ये सारी पोस्ट दोस्तों किसके अंदर आती है, लेवल 1 के अंदर आती है। अब ये 1800 ग्रेड पे है क्या सर लेवल 1 पोस्ट में? इस लेवल 1 पे में हमारे पास जो बेसिक पे है 1800 रुपये बनती है, इसका मतलब ये होता है। चलिए, इसमें हमारे पास डीए, डीएनएस अलाउंस मतलब महंगाई भत्ता 46% होता है बेसिक पे का, और हमारे पास जो हाउस रेंट अलाउंस जो आपको घर रहने का मिलता है वो, ट्रैवलिंग अलाउंस जो आने जाने का खर्चा मिलता है, ओवरऑल आपकी जो सैलरी बन जाती है, मतलब सोचो सबसे कम वाली जो सब कम जो सबसे छोटी वाली जो जॉब है इसके अंदर, उसकी सैलरी लगभग लगभग आपकी 71,000 सैलरी है।
लगभग लगभग बत्तीस इकतीस इतनी सैलरी है। ये तो वाई में है, एक्स में तो बत्तीस से ऊपर जाएगी, बत्तीस हजार से ऊपर जाएगी। तो 1800 ग्रेड पे में आपकी जो सैलरी बनती है दोस्तों बत्तीस हजार बनती है। बहुत सही है, इससे सही और क्या चाहिए होगा यार। ठीक, अगला जो लेवल टू पोस्टिंग है, level two post, level two post कौन सी है? ग्रेड पे हमारे पास क्या है, 1900 ग्रेड पे है। 1900 ग्रेड पे में असिस्टेंट मैप क्यूरेटर आता है, टेक्निकल ऑपरेटर आता है, लेबोरेटरी असिस्टेंट आता है, असिस्टेंट फोटोग्राफर आता है और दूसरे भी पोस्ट है। 1900 ग्रेड पे की पोस्ट है और ये सारी की सारी 1900 ग्रेड पे के अंदर आती है सारी सारी पोस्ट। सारी पोस्ट बता दी मैंने कौन कौन सी इसके अंदर आती है, ठीक है, सारी पोस्ट बता दी मैंने। अब 1900 ग्रेड पे का मतलब क्या है? 1900 ग्रेड पे का मतलब ये होगा, इसमें ये लेवल टू की जॉब है, इसकी सैलरी क्या बनेगी? टोटल सैलरी छत्तीस हजार, मतलब साढ़े छत्तीस हजार लगभग लगभग बनेगी। वही छियालीस परसेंट बेसिक पे का, उन्नीस हजार नौ सौ तो भैया आपका बेसिक पे है, इतना तो आपका वही है। इसमें महंगाई भत्ता नौ हजार समथिंग है और इसमें रहने का भैया छत्तीस सौ है और आने जाने का उन्नीस सौ इकहत्तर। ओवरऑल हमारे पास साढ़े छत्तीस हजार की सैलरी बन जाती है लेवल टू की जॉब में। किसके अंदर? जो हमारे पास लेवल टू की जॉब है, इसकी मैंने पोस्ट बता दी है। इसी प्रकार दोस्तों हमारे पास लेवल थ्री की जॉब, मैं हर पोस्ट बता रहा हूं, ऐसी आपको वीडियो कहीं नहीं मिलेगी, लिख के ले लीजिए, ऐसी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगी जिसमें आपको सब बता रखा हो कि कौन कौन सी पोस्ट कैसे कैसे है। लेवल वन की पोस्ट बताई, लेवल टू की बताई, अब लेवल थ्री पे आ जाते हैं। ये 2000 ग्रेड पे वाली जॉब है, ये 2000 ग्रेड पे वाली जॉब है, ठीक है। कौन कौन सी पोस्ट होती है इसके अंदर? लेबोरेटरी असिस्टेंट होता है, पैरामेडिकल वर्कर होता है, ट्रेसर होता है, स्टैटिस्टिशियन होता है हमारे पास, ठीक है, और लाइब्रेरियन होता है। ये सारी पोस्ट यहीं आती है। कभी सुना था इतनी पोस्ट के बारे में? ठीक है, सबसे अच्छी, मतलब आपको बहुत सारी पोस्ट है बट आप भरते ही नहीं है इसको, भर दीजिए, हर साल आती है। और अब ये ग्रेड पे 2000 का मतलब क्या है? 2000 में हमारे पास बेसिक पे कितनी बन जाती है? 21,700 बन जाती है। लगभग लगभग 10,000 हमारे पास डीए महंगाई भत्ता बनता है और 27% हमारे पास इसका 5,000, मतलब लगभग लगभग 6,000 रुपये ये हमारे पास घर में रहने खाने का और आने जाने का 5,256। ओवरऑल हमारे पास साढ़े बयालीस हजार से ऊपर की सैलरी बन जाती है, साढ़े बयालीस हजार से ऊपर की सैलरी बन जाती है हमारे पास लेवल थ्री वाली जॉब के अंदर, लेवल थ्री वाली जॉब के अंदर। धीरे धीरे से लेवल बढ़ रहे हैं, लेवल आठ तक है इसके अंदर, तो टेंशन ना लेना। आप ग्रेजुएशन वाले भी इसके अंदर आ सकते हैं, दसवीं वाले भी हैं और बारहवीं वाले भी हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन आएगा तो सारी पोस्ट दोबारा से फिर बताऊंगा, ठीक है। अब लेवल फोर पोस्ट पे आते हैं दोस्तों, लेवल फोर पोस्ट पे आते हैं। लेवल फोर की कौन कौन सी पोस्ट है? लेवल फोर फोर की दोस्तों हमारे पास ग्रेड पे हमारे पास कितना होता है? चौबीस सौ होता है, जो कि एक सीजीएल के ऑफिसर की जो टैक्स असिस्टेंट होता है उसकी सैलरी चौबीस सौ ग्रेड पे के अंदर होती है। चलिए, इसमें स्टोर कीपर हो गया जो केयर टेकर भी कहलाता है, डिप्टी रेंजर हो गया, डाटा प्रोसेसिंग असिस्टेंट हो गया, टेक्निकल क्लर्क हो गया, जो हमारे पास सीनियर हिंदी टाइपिस्ट, हिंदी टाइपिस्ट वाला हो गया, स्टेनोग्राफर और ग्रेड थ्री जो हमारे पास होता है ये भी इसके अंदर है। ये सारे के सारे इस वाली पोस्ट के अंदर आते हैं, सारे के सारे आपको इस वाली पोस्ट के अंदर मिल जाएंगे।
अब भैया लेवल 4 पोस्ट की हमारे पोस्ट तो पता लग गया ये ये होती है, पर भैया पैसा कितना मिलेगा ये बताओ। तो पैसा इतना मिलेगा भैया 2400 ग्रेड पे में, बेसिक पे 2400 में 25,500 रुपये है। इसमें आपको महंगाई भत्ता इतना है 11,000 समथिंग, और एचआरए मतलब रहने खाने का जो ये है ये इतना है 6,000, और वो टीए तो सेम ही चल रहा है जो हमारे पास घूमने मतलब आने जाने का खर्चा है वो, और ओवरऑल 50,000 के करीब, पचास ओवरऑल 50,000 के करीब आपकी सैलरी बन जाती है। तो लेवल 4 की जॉब 50,000 के करीब सैलरी बन रही है, क्या चाहिए जीवन में यार। ऊपर से यार सरकारी जॉब, आपकी हेल्थ का और सब चीजों का ठप्पा लग जाना आपके उस पे कि भैया आप सरकारी आदमी हो। चलिए अब आते हैं लेवल 5 की पोस्ट पे। लेवल 5 की पोस्ट पे इससे बेहतर वीडियो नहीं मिलेगी selection post के ऊपर, सारा बता रहा हूं देख लीजिए, सारा बता रहा हूं देख लीजिए, इससे बेहतर आपको वो नहीं मिलेगी, वीडियो नहीं मिलेगी। तो दोस्तों लेवल 5 ग्रेड पे हमारे पास कितना है, 2800 ग्रेड पे, जो कि एक अकाउंटेंट या ऑडिटर का होता है सीजीएल की जॉब के अंदर। ये आपका टेक्निकल असिस्टेंट होता है, इसके अंदर प्रोसेसिंग असिस्टेंट होता है, जूनियर ड्राफ्ट्समैन होता है, अकाउंटेंट होता है, मैंने बोला था ना अकाउंटेंट भी होता है सीजीएल के अंदर, अकाउंटेंट और ऑडिटर, फर्टिलाइजर इंस्पेक्टर होता है, दूसरी और भी जॉब्स होती हैं, पर ये इंपॉर्टेंट जॉब्स हैं। ये पोस्ट आती है लेवल 5 की पोस्ट के अंदर। ग्रेड पे कितना है दोस्तों इसका, 2800 है। ग्रेड पे इसका दोस्तों 2800 है, ठीक है। ये हमारे पास selection post की 5 जो लेवल 5 है उसकी पोस्ट है, पर इसमें पैसा कितना मिलेगा, कितनी इसकी सैलरी है, 2800 ग्रेड पे का मतलब है 29,200 रुपए इसकी बेसिक पे है। ओवरऑल सैलरी इसकी 55,000, लगभग लगभग साढ़े पचपन हजार से ऊपर सैलरी इसकी बन जाती है, 55,772 रुपए इसकी सैलरी है। वही टीए आने जाने का ट्रैवलिंग अलाउंस तो उतना ही है, एचआरए हाउस रेंट अलाउंस मतलब हमारे पास वो 7,000 समथिंग है, और 13,432 रुपए हमारे पास महंगाई भत्ता है। ओवरऑल मिला के आपको 55,000 सैलरी मिल जाती है लेवल 5 के अंदर। सोचो लेवल 8 के अंदर सैलरी कितनी होगी जब लेवल 5 में इतनी सैलरी है। कितनी सारी पोस्ट बता दी, लेवल 1 की पोस्ट बताई, लेवल 2 की बताई, लेवल 3 की बताई और लेवल 4 की बता दी, अब लेवल 5 की बता दी, ठीक है, ओके। अब देखो लेवल 6 की, अब लेवल 6 में थोड़ा सा 4200 रुपया आता है, जो कि हमारे पास डिविजनल अकाउंटेंट को मिलता है सीजीएल वाली जॉब के अंदर। बट यहाँ पर ये 6 पोस्ट कौन कौन सी है जिसमें ये 4200 ग्रेड पे मिलता है। नेविगेशनल असिस्टेंट है भैया हमारे पास, सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट है दोस्तों हमारे पास, असिस्टेंट है आर्किटेक्चर हमारे पास डिपार्टमेंट में, आ, और हमारे पास सीनियर इंस्ट्रक्टर है, हमारे पास सीनियर साइंटिफिक असिस्टेंट है, साइंटिफिक असिस्टेंट है और इन्वेस्टिगेटर जो हमारे पास है ग्रेड 2 का। और भी बहुत सारी जॉब्स है, पर ये इंपॉर्टेंट जॉब्स है, इंपॉर्टेंट पोस्ट है। किसकी, लेवल 6 की। लेवल 6 किसका ग्रेड पे 4200, ग्रेड पे 4200। तो 4200 हमारे पास ग्रेड पे का मतलब क्या होता है, 35,400 आपकी हमारे पास बेसिक पे बन जाती है। ओवरऑल सैलरी जो निकल के आती है इसकी वो 66,000, मतलब लगभग लगभग साढ़े छियासठ हजार, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब बनती है।
ठीक, महंगाई भत्ता आप देख पा रहे हो इसके अंदर सोलह हजार समथिंग है, और इसका जो रहने खाने का है वो नौ हजार पाँच सौ अट्ठावन, और जो इसका ट्रैवलिंग अलाउंस है वो पाँच हजार दो सौ छप्पन रुपए है। तो ओवरऑल पैसा आपको छियासठ हजार पाँच सौ, भैया इतना पैसा, इतना पैसा, इतना पैसा। और सबसे ज्यादा जॉब्स, सबसे ज्यादा जो इसकी वैकेंसीज होंगी वो लेवल सिक्स की निकलती हैं, सबसे ज्यादा वैकेंसी, सबसे ज्यादा। तो ध्यान रखना, जो भी इसके लिए अवेलेबल होगा, एलिजिबल होगा, सबसे ज्यादा वैकेंसी इसी की निकलती है लेवल सिक्स की। तो इस बार भी इसकी निकलेंगी, ऐसा होपफुली मेरा मानना है, सबसे ज्यादा वैकेंसी इसी की निकलेंगी, लेवल सिक्स की सबसे ज्यादा वैकेंसीज होंगी। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत समय आ जाओ। लेवल सेवन आने ही वाला है, इसका नोटिफिकेशन टेंशन ना लो, जल्दी आने वाला है और देना ही पड़ेगा क्योंकि शुरुआत एसएससी इसी से करता है साल की। चलिए लेवल सेवन की पोस्ट का होता है छियालीस सौ ग्रेड पे, जो कि एक इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की या फिर जीएसटी इंस्पेक्टर की या एएसओ सीएसएस की, एएसओ एमईए में जो भैया ऑफिसर्स होते हैं और जो इंस्पेक्टर पोस्ट पे होते हैं उनको छियालीस से उनका क्या होता है, उनका ग्रेड पे होता है। तो लेवल सेवन पोस्ट में छियालीस सौ ग्रेड पे होता है। अब छियालीस सौ में सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट आ गया, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर भी आ गए, नर्सिंग ऑफिसर आ गए, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट आ गए और दूसरी जॉब्स, ये इंपॉर्टेंट जॉब्स हैं जो कि छियालीस सौ ग्रेड पे के अंदर आता है। मैंने आपको कंपैरिजन बता दिया कि सीजीएल की जॉब्स में किसके हिसाब से आता है ये। ये भैया हमारे पास इंस्पेक्टर की जॉब के हिसाब से जितना पैसा उन्हें मिलता है उतना ही मिलता है। आइए देखते हैं पैसा कितना मिलता है। देखो भाई लोग, बयासी हजार नौ सौ तैंतीस रुपए मिलते हैं, बयासी हजार, खर्च नहीं कर पाओगे, बहुत पैसा है। ठीक है, चवालीस हजार नौ सौ दोस्तों इसकी क्या है हमारे पास बेसिक पे है, इसका महंगाई भत्ता बीस हजार समथिंग है, इसका रहने खाने का हाउस रेंट अलाउंस इतना है और इसका आने जाने का इतना है। ठीक है, क्लियर है। अब आते हैं आखिरी बट सबसे ज्यादा, देखो इसकी पोस्ट बहुत कम निकलती है, पर यार पता क्या है, एवरेज बच्चों के लिए जॉब है। एवरेज बच्चा, मेरे जैसा बच्चा इसको आराम से निकाल लेगा। लोग यही सोच के नहीं भरते कि यार इसकी तो तीन ही वैकेंसी है, इसकी तो चार ही वैकेंसी है, इसकी तो दस ही है या इसकी तो सौ ही है, ये सोच के इनके फॉर्म को नहीं भरते। अरे भैया क्यों नहीं भरोगे, भरो भैया, छह सौ, सात सौ, हजार, दो हजार, तीन हजार आएंगे तभी भरोगे क्या? इसकी वैकेंसी आती है, भर दीजिए ना इसे, क्या दिक्कत है। अब तो एसएससी ने ओटीआर भी स्टार्ट कर दिया, वन टाइम रिस्पॉन्स वाला, एक बार फॉर्म भरो और फिर उसी के थ्रू सारे फॉर्म भर देते हैं। ठीक है, तो भैया लेवल एट पोस्ट है भैया, ग्रेड पे हमारे पास अड़तालीस सौ है इसका। ये हमारे पास इंटेलिजेंस ब्यूरो असिस्टेंट सेंट्रल का है, intelligence bureau grade one officer है और डॉक्यूमेंट बेसिस काम होता है इसके अंदर। तो लेवल एट की जॉब है, इसकी वैकेंसीज कम निकलती है, पर देख लो भैया अड़तालीस सौ ग्रेड पे का मतलब अब बताता हूँ तुम्हें सैलरी कितनी बनती है। सतासी हजार छह सौ चार, लगभग लगभग नब्बे हजार के आसपास छू रहा है, ठीक है। सैंतालीस हजार छह सौ इसका बेसिक पे है, इक्कीस हजार समथिंग इसका हमारे पास, मतलब बाईस हजार को टच कर रहा है इसका डीएनएस अलाउंस, महंगाई भत्ता, एचआरए हाउस रेंट अलाउंस इसका बारह हजार आठ सौ बावन रुपए है और इसका टीए पांच हजार दो सौ छप्पन रुपए है। ये सारी पोस्ट दोस्तों, ये सारी की सारी पोस्ट, ये सारी की सारी पोस्ट आप देख पा रहे हो कि मैंने आपको दिया है, तो ये सारी पोस्ट आपकी मुट्ठी में हो सकती है अगर आप डेली की डेली पढ़ाई करना स्टार्ट कर दें और इसका वेट करें। जैसे ही इसका नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको इसके नोटिफिकेशन के बारे में बिल्कुल बताऊंगा, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप पढ़ना चाहते हो इस एग्जाम के लिए, ये तो मैंने सब कुछ इसके बारे में बताया, इसकी पोस्ट बताई, कौन-कौन सी पोस्ट होती है इसके अंदर और उसकी सैलरी बताई, जो कि मैंने वादा किया था वीडियो के स्टार्टिंग में ही वादा किया था। कौन एलिजिबल है वो बताया, 10वीं 12वीं और ग्रेजुएशन वाला एलिजिबल है। क्या-क्या इसका वो होता है, क्या-क्या इसके एग्जाम में आता है वो बताया। स्किल टेस्ट किसी का होता है, किसी का नहीं होता, जिसका रिक्वायर्ड होता है उसी का होता है, नहीं तो रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपकी जॉब लग जाएगी, ठीक है। नोटिफिकेशन आने वाली है, पर जिसको पढ़ना है दोस्तों वो फ्री ऑफ कॉस्ट भी पढ़ सकता है हमारे ssc adda247 से। प्लेलिस्ट में जाना ssc adda247 के और complete maths by Ashish sir, ये complete maths by Ashish sir है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं इसके अंदर, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी लगा सकते हो। Complete maths by Ashish sir या previous year questions Ashish sir SSC के। दोस्तों इसके लिए हमने अलग से अड्डा 24/7 ने एक सौगात आपके लिए है। अड्डा 24/7, अड्डा 24/7 या तो आपके पास ऐप होगी, जो कि बहुत ही कॉमन सी बात है दोस्तों सब लोगों की होती है, बट अगर ऐप नहीं है तो आप अड्डा 247.com पे जा सकते हो। अगर ऐप है तो स्टोर पे जाइए, अगर ऐप है तो कोने में स्टोर होता है वहां जाइए, अगर ऐप नहीं है तो अड्डा 247.com पे जाइए। वहां पर ऑल कोर्सेज में एसएससी चूज करना और एसएससी के अंदर आपको ये मिलेगा, एसएससी का महापैक या SSC Selection Post, ये आपको मिलेगा और ये मेरा बैच भी है। एसएससी के महापैक में सारे एग्जाम्स क्लियर होते हैं, SSC CGL, CHSL, CPO, MTS, GD, जितने भी हैं selection post, सारे के सारे एग्जाम क्लियर होते हैं। इसका हमारा 29 फरवरी से बैच स्टार्ट है, तो दोस्तों आप 29 फरवरी से बैच ले सकते हो using the code Y763, आपको डिस्काउंट मिलेगा, वो भी बम्पर डिस्काउंट मिलेगा। दोस्तों ये आखिरी मौका है आ, आपको अपने आप को दिखाने का, समाज को दिखाने का, माता पिता को दिखाने का, अपने आप को खुद को दिखाने का कि मैं किसी चीज के वर्थ हूँ। अगर आप केवल मैथ्स पढ़ना चाहते हैं तो मैथ्स का भी है, इसमें 200 प्लस घंटे में पढ़ा रहा हूँ। इसके अंदर आपको डाउट सेशंस मिलेंगे इसमें। अच्छा वैसे सारे के सारे अगर मैं आपकी बात करूं, यहाँ पर भी बात करूं, किसी भी बैच की बात करूं, उसमें आपको डाउट सेशन, हर क्लास के बाद एक डाउट सेशन होता है 15 मिनट का, टेस्ट सीरीज मिलती है, ई बुक्स पीडीएफ के फॉर्म में ई बुक्स मिलेंगी, आपको लाइव सेशन मिलेंगे, आपको रिकॉर्डेड सेशन मिलेंगे, आपको मेंटरशिप मिलेगी, आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी। डाउट सेशन तो होता ही है हर क्लास के बाद, आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी, हर हर एक सब्जेक्ट टॉपिक के बाद एक उसकी टेस्ट होगा, उस टेस्ट के बारे में फिर डिस्कशन करेगा टीचर। तो ये सब कुछ मिलने वाला है। आप वाई सेवन सिक्स लगाकर आपको जो नीड है, अगर आप सीजीएल का पूरा पूरा एसएससी का, सॉरी एसएससी का पूरा पूरा महापैक लेना चाहते हो जिसके अंदर ये सब कुछ है, वो ले सकते हो, या फिर सिर्फ और सिर्फ selection post के लिए आप ले सकते हो। ठीक है, I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा। मैंने बहुत ही बाइफरकेट करके, डिस्ट्रीब्यूट करके मैंने सब कुछ बताया, लेवल 1 से लेके लेवल 8 की सारी जॉब्स बताई, उसकी सैलरी बताई और आपको क्या करना है वो बताया, कौन एलिजिबल है कौन नहीं एलिजिबल है वो बताया और क्या-क्या आएगा वो भी बताया।
आपको क्या करना है। पेड बैच आपके बारे में मैंने बता दिया है, पेड बैच आप कैसे ले सकते हो using the code Y seven six three on Adda twenty four seven dot com या फिर अड्डा 247 की आपके पास ऐप होगी। क्लियर है? आई होप आपको कुछ मैं मदद कर पाऊंगा, पाया हूँगा इसके थ्रू। अगले अपडेट के लिए इंतजार कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।